तो KVS पे जो भी तमाम प्रकार की समस्याएँ हैं, चाहे कोर्ट केस हो या प्रोटेस्ट हो, इन सभी विषयों को ध्यान में रखते हुए अगर हम KVS के रिजल्ट के ऊपर बात करें, यानी कि KVS का रिजल्ट कब तक आपको देखने को मिल सकता है, तो हम एक तरीके से विश्लेषण के साथ में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आप सभी का स्वागत है फिर से आपके अपने चैनल पे। और काफ़ी ज़्यादा बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे KVS के रिजल्ट को लेकर के कि KVS का रिजल्ट कब तक आपको देखने को मिल सकता है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें, एक विश्लेषणात्मक तरीके से आपको बताएंगे कि अब तक आपको KVS को रिजल्ट मिल सकता है। जो भी समस्याएं हैं तमाम प्रकार की, उन सभी को ध्यान में रखते हुए जो भी हमारे PRT के कैंडिडेट्स हैं, PGT के हैं, TGT के हैं, तो इन सभी के जो भी रिजल्ट्स हैं वो कब तक आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो जो भी समस्याएं हैं उनको ध्यान में रखते हुए क्या कुछ हो सकता है उन पर बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें क्या कुछ समस्याएं आपके सामने देखने को मिल रही हैं, तो देखिए समस्याएं तो आपको पहले से पता है, कुछ समस्याएं मैंने आपको पहले ही बता रखी है। देखिए, सबसे पहली जो समस्या आपकी है वो कोर्ट केस है, ठीक है। और सबसे पहले तो मैं आप सभी को ये साफ़ कर देता हूँ, देखिए जो भी आपका कोर्ट केस चल रहा था बीएड वर्सेस बीटीसी का, तो वो तो निपट गया, ठीक है। उसके अलावा भी एक केस चल रहा है Raju versus union of India, जिसमें ग्यारह कैंडिडेट्स हैं। इसके अलावा भी कई सारे केसेस हैं, लेकिन ये स्ट्रॉन्ग केस थोड़ा सा देखने को मिला है। तो इसकी अगर हम इस केस की बात करें, ठीक है, तो देखिए ये केस स्ट्रॉन्ग तो है, लेकिन अभी किसी प्रकार का कोई भी स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं मिला है, ठीक है। हालांकि एक तरीके से केस जो किया गया है सही केस है और एक तरीके से चीटिंग हुई थी। और मैं आपको ये कंफर्म कर दूं, देखिए ये किसी एक एक सब्जेक्ट के ऊपर या किसी एक बेसिक पोस्ट के ऊपर नहीं किया गया है, पूरे KVS के ऊपर किया गया है, केंद्रीय विद्यालय संगठन के ऊपर किया गया है, तो इस सब के लिए। और दूसरी जो समस्या है आपकी है वो बीएड के प्रोटेस्ट को लेकर के है, ठीक है। अब जो आपका एनसीटीई का जो बयान आया है, ठीक है, आप सभी ने देखा होगा, सुना भी होगा, काफ़ी सारे लोगों ने बताया भी है। तो वो जो बयान था वो बीएड के अगेंस्ट में है, ठीक है, और एक तरीके से थोड़ा सा निराशाजनक रहा है बीएड वालों के लिए, ठीक है। तो ये सारी तमाम प्रकार की समस्याएं हैं जो रिजल्ट को एक तरीके से संशय बनाई हुई हैं, है ना, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, क्योंकि जो भी PRT के कैंडिडेट्स हैं उनके भी मस्तिष्क में यही प्रश्न है कि बीएड वालों को तो बाहर कर दिया है, अब तो रिजल्ट जल्द से जल्द देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये बीटीसी वाले सोच रहे हैं, ठीक है। बाकी TGT PGT candidate की अगर हम बात करें तो उनका भी यही मानना है कि उनको जल्द से जल्द रिजल्ट देखने को मिल जाए, ठीक है। तो देखिए केस की अगर हम बात करें तो केस हो गया प्रोटेस्ट, ठीक है। तो अभी के समय में जो दो, दो समस्याएं वो आपके सामने हैं, केस और प्रोटेस्ट। देखिए केस वाला जो मामला है, ठीक है, वो बेसिकली अगर हम बात करें तो पूरे KVS के ऊपर है। मैं किसी एक पोस्ट के लिए नहीं कह रहा हूँ, ना ही PRT TGT PGT, उस पर KVS के ऊपर किया गया है, ठीक है। तो इसमें दूसरा है TGT PGT की बात करें तो देखिए TGT PGT की आ, मांग क्या है। देखिए बीएड वाले दो तरीके से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। सबसे पहला है कि TGT PGT की सीटें बढ़ा दी जाएँ, और दूसरा है कि आपके बीएड वालों को पीआरटी में शामिल कर लिया जाए। लेकिन जो टीजीटी पीजीटी की जो मांग है सीट बढ़ाने की, वो थोड़ा सा पॉसिबल नहीं लग रहा है क्योंकि इंटरव्यू हो चुके हैं, ठीक है, बस रिजल्ट आने बाकी है। तो जिन बच्चों के इंटरव्यू हो चुके हैं वो तो शायद चाहते भी हों कि सीट बढ़ जाए जिससे कि चांसेस उनके बन सकते हैं, लेकिन जिन बच्चों को इंटरव्यू में नहीं बुलाया गया तो उनका तो ये मानना है कि नहीं होना चाहिए। तो ठीक है, ये पक्ष थोड़ा सा कमज़ोर देखने को मिल रहा है जो भी T G T P H T seat बढ़ाने के लिए कह रहे हैं, ठीक है, लेकिन सीट बढ़ने के चांसेस हैं, ऐसा नहीं कह रहा हूँ। बाकी बी आई जो बी एड वाले हैं उनकी मांग ये है कि पी आर टी में उनको शामिल कर लिया जाए एटलीस्ट तीन साल के लिए, है ना। यानी कि जो बच्चे बी एड कर रहे थे उनको कम से कम तीन साल का मौका दिया जाए कि तीन साल में जो भी बच्चे हैं जिन्होंने बी एड कर रखा है, ठीक है, तो उनको तो उनके साथ थोड़ा सा न्याय हो सके, ठीक है। बाकी बीटीसी वालों की बात करें तो बीटीसी वाले प्रसन्न इस बात से हैं कि बीएड वालों को बाहर कर दिया गया है, एक तरीके से थोड़ा सा जो भी अतिक्रमण था या फिर कह सकते हो जो भीड़ थी वो थोड़ी सी कम हो गई है, ठीक है। और उनका यही मानना है कि रिजल्ट से शीघ्र से शीघ्र देखने को मिल सकता है और सत्य भी है कि रिजल्ट आपको शीघ्र से शीघ्र देखने को मिल भी जाएगा। बाकी बीएड वालों का जो प्रोटेस्ट है उससे क्या कुछ प्रभाव देखने को मिल सकता है, तो देखिए सबसे पहला जो मैंने दो बताया केस और प्रोटेस्ट। तो देखिए केस की बात करें तो किसी प्रकार का भी स्टे नहीं आया है, तो एक तरीके से कह सकते हो कि केस का कोई मामला नहीं होने वाला है। इस तरीके के आपको कई सारे केसेस देखने को मिल जाएंगे, मिल जाएंगे। अगर आपको डायरी नंबर मिल जाता है तो आप देखेंगे कई सारे केसेस हैं। हालांकि अभी केस कोई स्ट्रांग नहीं है और, और मैं भी चाहूँगा और आपसे भी चाहेंगे कि जो केस है, ठीक है, चले ना आगे तक, जिससे कि रिजल्ट ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से जल्दी देखने को मिल जाए। हालांकि जो केस है वो सही है, है ना, केस बिल्कुल सही है, जो चीटिंग के ऊपर केस किया गया है, ठीक है, बाकी सी बी एस ई के ऊपर किया गया, जो भी क्वेश्चंस गलत थे, सी बी एस ई के बहुत सारे क्वेश्चन गलत थे उस पर भी किया गया है, ठीक है। तो एक तरीके से बात करें, देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें T G T P H T की, ठीक है, तो जो बीएड वाले कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, पीआरटी के लिए अगर बात करें तो जो बीएड वाले कैंडिडेट्स हैं उनको सक्सेस तभी मिलेगी जब वो ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अधिक संख्या में प्रोटेस्ट करें और स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट मिल करके ऑर्डिनेंस लाए और एक तरीके से नया कानून बना दें कि जो बीएड वाले हैं वो पीआरटी में शामिल होंगे, एटलीस्ट तीन साल के लिए तो ही शामिल हो सकते हैं, कम से कम ये ना नियम बनाया जाना चाहिए, तभी ये पॉसिबल है। बाकी जो बीएड वालों ने बवाल मचा रखा है, ठीक है, तो कहीं तक वो सही भी है, ठीक है, जो बीआरटी वाले कैंडिडेट्स हैं उनको थोड़ा सा समझना भी चाहिए, ठीक है, है ना। लेकिन एक तरीके से जो आपने सुना है छः महीने का जो कोर्स है, है ना, आपका जो भी कोर्स करने के लिए कह रहे थे, ठीक है, तो जानकारी उनको पहले से देना चाहिए था। बाकी जो भी एनसीटी का जो बयान है उसकी वजह से ये जो बीएड वाला जो मामला है और भी तेज़ी से हो चुका है। और कल सत्रह तारीख है और कल लखनऊ में बहुत बड़ा प्रोटेस्ट होने वाला है, क्या कुछ होगा वो तो अब आपको देखने को मिल ही जाएगा। बाकी लाखों के बच्चों की संख्या में बच्चे वहाँ जाने के लिए तैयार हैं। अब ऐसा तो सुनाई बिल्कुल दे रहा है और मुझसे भी कहा गया था कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक जो भी बीएड के कैंडिडेट्स हैं उन तक बचाया जाए। हालांकि मेरे लिए बीएड बीटीसी दोनों ही सेम है। बाकी पीआरटी वाले कैंडिडेट्स की बात करें, देखिए आपको पंद्रह सितंबर के बाद आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, लेकिन इससे पहले थोड़ा सा पॉसिबल नहीं लग रहा, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है तो पॉसिबल है कि जो बीएड वालों का जो प्रोटेस्ट है कोई काम ना आए, ठीक है। तो पीआरटी वाले कैंडिडेट के लिए मैंने डेट बता दिया पंद्रह सितंबर, ठीक है। तो पंद्रह सितंबर के बाद ही आपको रिजल्ट देखने को मिल सकता है। बाकी पीजीटी टीजीटी कैंडिडेट के सामने ज़्यादा समस्याएं आपको नहीं है। पीजीटी टीजीटी कैंडिडेट्स की जो भी रिजल्ट है, ठीक है, किसी प्रकार का जो केस चल रहा है उस पर स्टे नहीं आता है, तो आपके पीजीटी और टीजीटी के जो भी रिजल्ट्स हैं वो भी आपको पंद्रह सितंबर के पहले ही देखने को मिल जाएगा, ठीक है। नहीं पंद्रह सितंबर डेट आप लोग याद रख लीजिए, पंद्रह सितंबर, ठीक है। ये एक्सपेक्टेड डेट है, आपको एग्जैक्ट कोई नहीं बता सकता है, ठीक है। एग्जैक्ट अगर कोई कह रहा है कि बस इसी डेट पे आ जाएगा तो थोड़ा सा क्या समझ लीजिए ना कि वो थोड़ा सा आपसे झूठ बोला है, ठीक है। तो सितंबर का महीना आपके पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी कैंडिडेट्स के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है और आशा करता हूँ कि आप सभी को सितंबर में रिजल्ट देखने को मिल जाए। दोनों के साथ बराबर न्याय हो, जो भी बीएड वाले कैंडिडेट्स हैं, बीटीसी वाले कैंडिडेट्स हैं, दोनों के साथ न्याय हो। और भीड़ तो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। बाकी रिजल्ट पे क्वेश्चन मार्क अभी भी लगा हुआ है, विशेषकर जो हमारे पीआरटी के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए। रीज़न तो आप सभी जानते हैं, उसमें आपको कहने की आवश्यकता नहीं है, जो भी के बवाल चल रहे हैं, ठीक है। बाकी आ, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है तो मुझे नहीं लगता कि सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर, कोर्ट का जो ऑर्डर है उस पर उल्लंघन होना चाहिए, ठीक है। तो पीआरटी वाली कैंडिडेट्स को भी थोड़ा सा कह सकते हो कि खुश खुश होना चाहिए, ठीक है। बाकी सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, आ, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर काटने के लिए एक तरीके से कहा तो बहुत बड़ा प्रोटेस्ट होगा तभी शायद कुछ हो सकता है, ठीक है। बाकी टीजीटी पीजीटी कैंडिडेट्स ने भी बीएड कर रखा है, तो कहीं तक देखा जाए तो ये लोग भी आपके बीएड के प्रोटेस्ट में जा रहे हैं, है ना। जो भी टीजीटी पीजीटी के कैंडिडेट्स हैं, ऐसा तो है नहीं कि सारे बच्चों ने इंटरव्यू निकाल लिया है, जो बच्चों ने इंटरव्यू नहीं निकाल पाए तो वो दोनों तरीके से है ना, ठीक है। तो रिजल्ट आपका सितंबर में आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जो बच्चे कमेंट्स कर रहे थे कि सर रिजल्ट कब तक आएगा, कब तक आएगा, तो सितंबर का महीना है, थोड़ा सा वेट करिए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए। जैसे आपने टीजीटी पीजीटी वालों ने मई से रखा हुआ है और जो भी हमारे पीआरटी कैंडिडेट्स हैं उन्होंने तो कुछ ज़्यादा ही धैर्य रखा है और बीएड वालों ने भी साथ में धैर्य रखा तो उन्होंने भी एग्जाम दिए थे। बहुत सारे बीएड के कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने अच्छे नंबर्स पाए। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, धन्यवाद।